नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Market Vidyalay में स्वागत है। आज हम बात करेंगे sintex Industries के बारे में। अगर आप रिटेल निवेशक हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। कैसे पेनी स्टॉक में लोग फंस जाते हैं और अपना पूरा जीवन भर का पूंजी को जीरो कर बैठते हैं, गंवा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम विजिट करें तो हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, sintex Industries को Delist कर दिया गया था। जब एक कंपनी दोबारा लिस्ट रिलिस्ट हुई है, उसके बाद देखिए इस कंपनी का क्या हाल हुआ है। इस कंपनी को दोबारा रि-, रिलिस्ट किया गया 12 दिसंबर को, जिस दिन इसका प्राइस था सात रुपये अस्सी पैसा। 12 दिसंबर से लेकर आज तक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस स्टॉक में लगातार लोअर सर्किट लग रहा है और ये स्टॉक सिर्फ 3 हफ्ते में ही आपके 45% के या हम यूँ कह सकते हैं आपके पैसे को आधे कर दिया है। और ये लोअर सर्किट कहाँ तक जाएगा किसी को नहीं पता। रिटेल निवेशक, अब रिटेल निवेशक के मन में ये रहता है कि यार ये 2-4 रुपए का स्टॉक में हम निवेश करते हैं, अगर ये चल गया तो हमें 10 गुना 20 गुना रिटर्न होगा। लेकिन वो पेनी स्टॉक क्यों हुआ उसके पीछे का रीज़न कोई नहीं जानता। ये स्टॉक एक समय में ढाई सौ तीन सौ रुपये पे ट्रेड करता था। धीरे धीरे इस कंपनी का मैनेजमेंट में कुछ इशू हुआ, ये कंपनी का कर्ज बढ़ता चला गया। फाइनली क्या हुआ, ये कंपनी दिवाली घोषित हो गई। इस कंपनी के ऊपर करीबन 8-9 बैंकों का बहुत ही ज़्यादा कर्ज है। अब उसके कारण ये कंपनी परफॉर्म भी नहीं कर पा रही है। sintex Industries जनरली कपड़ों से रिलेटेड कारोबार करता है, ये गुजरात बेस्ड कंपनी है और, अ, ये कंपनी अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पा, नहीं कर पाया, इसलिए आज इस कंपनी का बु-, हाल बहुत बुरा है। अब देखिए, अब मैं इस कंपनी के बारे में एक चीज़ और बताना चाहूँगा। देखिए, जो ये कंपनी है, अ, sintex Industries, sintex Industries में रिटेल निवेशक बहुत ही बुरी तरह से फंसे हुए हैं। कई लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, सर मेरा यहाँ पे 1000 क्वांटिटी है, मैंने यहाँ पे 2000 रुपये निवेश किया है, मैंने यहाँ 15,000 रुपये निवेश किया है, लेकिन मैं बेच नहीं पा रहा हूँ। इससे पहले क्या होता था, जब ये, ये इसकी Delist कर दिया गया था उस समय भी पोर्टफोलियो में तो आपको दिखाता था, लेकिन आप इस स्टॉक को बेच नहीं पाते थे। इस स्टॉक को सिर्फ आपके पोर्टफोलियो का शान बढ़ाता था, वो भी क्या लाल में माइनस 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 दिखाता था। लेकिन, लेकिन अब जी है, लेकिन जब यह स्टॉक दोबारा लिस्ट हुआ, तो ये स्टॉक जब दोबारा लिस्ट हुआ तो उसके बाद आप देखेंगे कि इसमें लगातार 12 दिसंबर से लेकर अब तक इस स्टॉक में लगातार लोअर सर्किट का हमें दौर देखने को मिल रहा है। और ये स्टॉक का जो दौर है लोअर जो, और कितना लंबा चलेगा लोअर सर्किट, ये किसी को नहीं पता। तो देखिए, मेरा बोलने का मतलब ये है कि जब भी आप किसी पेनी स्टॉक पे निवेश करते हैं तो आप उसके बिजनेस के बारे में समझिए, उस कंपनी के ऊपर कर्ज कितना है वो देखिए, उसके बाद ही आप इस टाइप के स्टॉक में निवेश कीजिए। नहीं तो होगा क्या कि ये देखिए एग्जांपल sintex Industries आपके सामने है, तो आप ऐसे स्टॉक में बुरी तरह से फंस, फंस सकते हैं। अब देखिए, इसमें ना बीच में क्या हुआ था, अगर आपको मार्च के आसपास का याद होगा कि ये कंपनी दिवाली घोषित हो चुकी थी, इस कंपनी के ऊपर करीबन 9-10 बैंकों का बहुत ही ज़्यादा कर्ज था। तो ऐसे स्थिति में रिलायंस ने ये कहा कि इस कंपनी को हम खरीदेंगे, तो देखिए देखते देखते वो स्टॉक तीन गुना चार गुना हो गया। फिर क्या हुआ, स्टॉक आज देखिए आज इसका हाल फिर से बहुत ही ज़्यादा बुरा है। तो जब भी आप पेनी स्टॉक में निवेश करते हैं तो आपको अपना एनालाइज करना आना चाहिए, तभी आप ऐसे पेनी स्टॉक से बच पाएंगे, नहीं तो अदरवाइज़ क्या आप दूसरे का सुन के या फिर आपका एनालाइज नहीं रहेगा तो आप इसी तरह से पूरी तरह से फंस फंस सकते हैं और अपना जीवन भर का पूंजी गंवा बैठते हैं, गंवा बैठ सकते हैं। देखिए ये स्टॉक आने वाले समय में पूरी तरह से जीरो भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप जब भी पेनी स्टॉक में निवेश करें तो आपका एनालाइज ज़रूर ज़रूर होना चाहिए।